Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आपका रिजल्ट आ चुका है, लेकिन रिजल्ट को देखने से पहले हमारी एक छोटी सी बात आप लोग सुन लीजिए ध्यान से, उसके बाद तब जाकर के आप रिजल्ट देखिएगा। कैसे रिजल्ट देखना वो सारी की सारी चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं, लेकिन उसके पहले डियर स्टूडेंट्स कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं उसको ज़रूर से ज़रूर सुन लीजिए। डियर स्टूडेंट्स, आप अपना रिजल्ट देखेंगे, हो सकता है आपकी रैंक अच्छी हो, हो सकता है आपकी रैंक ख़राब हो। कितनी रैंक पे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, कितनी रैंक पे गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल सकता, उसके बेसिस पे मैंने वीडियो बनाया था पहले ही। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, अपनी रैंक से मिलान करा करके आप चेक कर पाएंगे कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांस हैं या नहीं है। अब हमारे जितने भी डियर स्टूडेंट्स हैं उन सभी लोगों ने जी जान लगा करके मेहनत की है, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन मान लीजिए हमारे ऐसे किसी भी स्टूडेंट्स की रैंक अच्छी नहीं आई है, उसकी रैंक ख़राब आई है, जिसके कारण से ऐसा लग रहा है कि उसके गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, तो डियर स्टूडेंट्स हम आपसे ये बोलना चाहेंगे कोई एक परीक्षा आपका लाइफ, आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं कर सकती है। अगर आपके मार्क्स थोड़े से कम आए हैं तो परेशान मत होइए, अगर आपका लक साथ देगा यहाँ पर तो हो सकता है स्पॉट काउंसलिंग हो और उसमें आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, या हो सकता है कि अभी आप उस लेवल पर प्रिपरेशन आपकी नहीं हो पाई थी किसी भी कारण से, कभी-कभी बच्चों की स्वास्थ्य नहीं ठीक रहता है, तमाम प्रकार की समस्याएं आ जाती हैं, कई सारे बच्चे ऐसे भी तो थे जो एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, तो आप उसके लिए टेंशन मत लीजिएगा। नेक्स्ट अटैम्प्ट की आप प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिएगा, एक साल में कुछ खास बिगड़ने वाला नहीं है। वैसे भी बच्चों ये सत्र लगभग लगभग अब पूरा हो जाने वाला है और अब की बार हम पहले से ही आपकी प्रिपरेशन कराना स्टार्ट कर देंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी। तो डियर स्टूडेंट्स बस यही हम कहना चाहेंगे, आपका रिजल्ट कैसा भी आएगा आप उसके लिए परेशान नहीं होंगे, कहीं भी अपने माइंड में किसी भी प्रकार का दबाव नहीं लेंगे। बस आप इतने से खुश हो जाएंगे कि हमने जितना पढ़ा था उतना नंबर हमें मिला है, बस अगर हम और पढ़ते तो मेरा और अच्छा नंबर आ जाता। नेक्स्ट टाइम हमको अब आइडिया लग गया है, हम इससे अच्छी मेहनत करके अगले साल हम इससे अच्छा कॉलेज वहाँ पर निकालने का प्रयास करेंगे। और जिन बच्चों का हमारे रैंक अच्छी आई है उनको हम विश करते हैं कि उनको अपना मनचाहा गवर्नमेंट कॉलेज ज़रूर से ज़रूर मिले। बाकी आके आगे की जर्नी में तो हम आपके साथ ही हैं, कैसे काउंसलिंग करानी है, क्या क्या प्रोसेस होगी, वो हम आप लोगों के साथ डिस्कस करते रहेंगे डियर स्टूडेंट्स। तो आप फटाफट से जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक को ओपन करके आप अपना रिजल्ट देख लीजिए। हाँ, मेरे साथ बच्चों शेयर ज़रूर से ज़रूर करिएगा, क्योंकि हमारी एक जो फैमिली वाली फीलिंग है वो बनी रहनी चाहिए। कई सारे बच्चे बोलते हैं कि सर हम आपका वीडियो रेगुलर देते हैं, आपके चैनल पे हमेशा पढ़ते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स ये मेरा नहीं है, ये पूरा आपका परिवार है, बिना आपके मेरा कोई अस्तित्व नहीं है। अगर आप लोग वीडियोस को देखते हैं, अच्छा अच्छा कमेंट करते हैं, अपना प्यार दिखाते हैं, तो उससे हमारा उत्साह बढ़ता है और हम कुछ और अच्छा कर पाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स अपनी एक फैमिली है, इस फैमिली को ऐसे ही मेंटेन करिए और अपनी फैमिली को जितना बड़ा हो सके हमको करना। चलो अपना रिजल्ट देखो बच्चों, फिर हम लोग बाद में बात करते हैं। तो wish you all the best.